The things he used to do
उसने मुझे न केवल शारीरिक बल्कि मानसिक जख्म दिए।
not only mental scars.
वो मुझे चाकू और सर्जिकल ब्लेड से काटता था।
I've got scars all over my body he used to cut me with
इसकी वजह से मेरे पूरे शरीर पर जख्म के गहरे निशान हैं।
blades.
मेरा रेप करने के बाद जब भी उसे लगता कि मैं गर्भवती हूँ तो वो मुझे पैरों से मेरे पेट पर मारता था और अगर मैं उसकी बात मानने से इनकार करती थी तो मेरा गला दबाता या फिर मेरे शरीर पर गर्म पानी डाल देता था।
Whenever he thought I was pregnant after he raped he would kick me He would strangle me, burn hot water down my back if he didn't do what he told
जैज़, जो इनका असली नाम नहीं है, 16 साल की थी जब उनकी मुलाकात 18 साल के एक लड़के से हुई। सोशल मीडिया पर एक दूसरे से बातचीत ने जल्दी ही रिश्ते का रूप ले लिया। जैज़ को लगा कि उन्हें प्यार हो गया था, लेकिन बात कुछ और ही थी।
There was a time he said that if you don't give me money, I'm going to put the videos of when I drug raped you onto your social media.
एक बार उसने मुझसे कहा कि अगर मैंने उसे पैसे नहीं दिए तो वो रेप होते हुए मेरा वीडियो मेरे सोशल मीडिया पर डाल देगा। मुझे लगा वो ऐसा नहीं करेगा, लेकिन उसने मेरे स्नैपचैट पर ऐसे वीडियो डाले जो मुझे बिना बताए रिकॉर्ड किए गए थे।
The videos he had of me that I didn't even know were taken.
जैज़ की कहानी अकेली ऐसी कहानी नहीं है। ब्रिटेन में दक्षिण एशियाई मूल की महिलाओं के साथ यौन शोषण के मामले गंभीर और बढ़ती समस्या बनती जा रही है।
Since the 70s,
सत्तर के दशक से यहाँ इन गलियों में हमारी बहनों को निशाना बनाया गया।
दीपा सिंह ब्रिटेन के सिख समुदाय में पीड़ित महिलाओं की मदद करने का काम करते हैं। जैज़ ने दीपा सिंह को अपनी आप बीती बताई।
So calls we can get, sometimes you could get one or two a week.
हमें कॉल आते हैं, हफ्ते में एक या दो बार और कभी दस से बीस बार भी। ये हालात पर निर्भर करता है, शराब या ड्रग्स को लेकर या फिर तंग करने से जुड़े कॉल। लेकिन ज़्यादातर मामले यौन उत्पीड़न वाले होते हैं। हमने महसूस किया है कि जिन पर बीत रही होती है, उनके साथ उनका परिवार भी पीड़ित होता है।
Ordeal. You've got the secondary victims, which is the families.
लेकिन ग्रूमिंग और यौन उत्पीड़न से सिर्फ सिख समुदाय की लड़कियां केवल प्रभावित नहीं हो रही है। कैंपेनर्स का ये कहना है कि दक्षिण एशियन समुदाय में ये सालों से चल रही गंभीर समस्या है, जहां पे पीड़ित लड़कियां चुपचाप सब सहती है ताकि उनके परिवार का नाम खराब ना हो।
We've had examples uh, in terms of our organisation where
हमारे पास ऐसे भी उदाहरण हैं जिसमें कम उम्र की लड़कियों का उनके बॉयफ्रेंड ने शोषण किया।
um, by the boyfriends, and they really from their parents.
वो डर से ये बातें माँ बाप से साझा नहीं करती।
And when we've asked them why that is, what they said is that in the past, when their parents found out that their older sisters were in relationships with boys, those girls were taken to Pakistan, for example, and forced into marriages.
हमने पूछा ऐसा क्यों, तो उन्होंने बताया कि पहले जब उनकी बड़ी बहनों के किसी लड़के से संबंध के बारे में घर वालों को पता चला तो उन्हें पाकिस्तान भेजकर वहीं शादी करा दी गई।
ब्रिटेन के गृह मंत्री साजिद जावेद खुद दक्षिण एशियाई मूल के हैं। बीबीसी से इस मुद्दे पर बातचीत में उन्होंने किसी भी तरह की यौन शोषण की कड़ी निंदा की। जैज़ धीरे धीरे अपनी ज़िंदगी में अब आगे बढ़ रही है और फिर से अपने घर में रहने लगी है। जैज़ को उम्मीद है कि उनकी कहानी से दूसरी औरतों को भी शायद प्रेरणा मिलेगी। गगन सभरवाल, BBC News.